हेलो दोस्तों, तो आज आपको हम बताने वाले हैं कि फ़ोन की गैलरी का कोई भी फ़ोटो को आप smart watch as a face कैसे यूज कर सकते हैं। मतलब smartwatch का जो फेस होता है उस पर होम पेज पे कैसे आप इसे लगा सकते हैं। तो चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने smartwatch का सेटिंग में चले जाना है। तो चलिए हम यहाँ पे चले जाते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए एक डाउनलोड ऐप का ऑप्शन दिख रहा होगा। ये boat का smartwatch है दोस्तों, तो मैं आपको boat का smartwatch में ये करके बता रहा हूँ। तो डाउनलोड ऐप पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे ये देखिए डाउनलोड ऐप पे हम क्लिक करेंगे, ये देखिए क्यूआर कोड आ गया। अब आपको क्या करना है, अपने फ़ोन से इस क्यूआर कोड को स्कैन करना है। तो चलिए हम यहाँ पे भी इसको स्कैन कर लेते हैं। स्कैन करने के बाद आपको ये यहाँ पे ओपन इन ब्राउज़र किया कर लेते हैं हम, ठीक है। अब फ़ोन में आ गए हम और ये देखिए ये आ गया इस ऐप के। इस ऐप को आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। चूँकि हमारे फ़ोन में ऑलरेडी डाउनलोड है तो यहाँ ओपन आ रहा है, तो हम ओपन पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। जब हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए boat कंपनी का है, तो boat कंपनी का ऐप हमारे फ़ोन में आ चुका है। अब आपको क्या करना है, आपको क्या करना क्या है कि जो फ़ोन है उसका ब्लूटूथ ऑन करके और इस जो smartwatch है आपका इसका ब्लूटूथ ऑन करके दोनों को पेयर कर देना है, मतलब कनेक्ट कर देना है। तो हमारा यहाँ पे ऑलरेडी पेयर है क्योंकि मैंने इसके पहले भी कर रखा है। तो ये आपको हम दिखा देते हैं इसमें, ये देखिए अभी आ रहा है, इसको पहले हम स्किप करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर में ये देखिए कनेक्टेड आ रहा है, Bluetooth connected, BT calling connected, देख रहे हैं आप, कनेक्टेड आ रहा है। तो हमारा फ़ोन तो हो गया है कनेक्ट। अब आपको क्या करना है, जब फ़ोन कनेक्ट हो गया तो आपको जाना है यहाँ पे माई वॉच में। नीचे यहाँ पे देख सकते हैं माई वॉच आ रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको चले जाना है यहाँ पे देखिए Change Watch Face आ रहा है ना, Change Watch Face, इस पर आपको टैप कर देना है। टैप कर देंगे तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे वॉच फेस आ रहे हैं, बट हमें क्या करना है, अपना फ़ोन में से कोई भी एक फ़ोटो को लगाना है एज ए वॉच फेस। तो आपको क्या करना होगा उसके लिए आपको यहाँ पे माई क्रिएशन में चले जाना है। लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा माई क्रिएशन, इस पर आपको चले जाना है। और यहाँ पे देखिए हम दो ऑलरेडी बना रखे हैं। अब हम क्या करेंगे, नीचे देखिए आपको दिख रहा होगा क्रिएट अ वॉच फेस, इस पर आपको टैप कर देना है। टैप करने के बाद आपको क्या करना है वो मैं, मैं बता रहा हूँ आपको। अभी यहाँ पे देखिए नीचे एक आप, आपको ऑप्शन दिख रहा होगा बैकग्राउंड, ठीक है, उस पर आपको टैप कर देना है। उसके बाद आपको चले जाना है गैलरी में। यहाँ पे देख रहे हैं ना गैलरी लेफ्ट साइड में आ रहा है, गैलरी में चले गए। अब यहाँ से जिस भी फ़ोटो को आपको एज ए वॉच फेस लगाना है उसे आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम एक फ़ोटो सिलेक्ट कर लेते हैं। तो जैसे कि ये फ़ोटो मैंने अभी यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। अब इसे हम इस तरीके से जैसे भी आपको दिखाना है, जितना पोर्शन आपको रखना है वो रखना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे ये जो आपका वॉच फेस है नया वो क्रिएट होने लग जाएगा। और ये देखिए यहाँ इस तरीके से आपका जो है शो होगा आपके smartwatch पे। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन दिख रहा है आपको सेव का, ठीक है। तो जस्ट हम इस पर सेव पे क्लिक कर देंगे।
अब ये देखिए ये क्या लिख रहा है कि आपका जो watch face है क्रिएट हो चुका है। और अभी मैं आपके सामने ही वॉच भी ले आया हूँ ताकि आपको दोनों दिखे। अब जैसे ही हम अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, ये देखिए इसका जो watch face है वो चेंज हो जाएगा। अप्लाई नाउ पे हम क्लिक कर दिए। अब ये देखिए डाउनलोडिंग हो रहा है, अपडेटिंग watch face. ये देखिए यहाँ पे डाउनलोडिंग हो रहा है और ये रहा, यहाँ देखिए अपडेटिंग watch face, ठीक है। और ये देखिए अभी डाउनलोडिंग हो रहा है। इसमें कुछ ही समय लेगा, ज़्यादा नहीं लेगा। फ़ोटो के हिसाब से अगर आपकी फ़ोटो की जो क्वालिटी है ज़्यादा हाई है, ज़्यादा एमबी का फ़ोटो है तो कुछ समय लेगा। और ये देखिए 96, 98, 99 और ये देखिए हो गया। इस फ़ोन पे और इस फ़ोन पे दोनों में सेम watch face है। मतलब फ़ोन का जो फ़ोटो था वो मैं as a watch face use कर रहा हूँ अपने smartwatch में। बहुत ही आसान तरीका था दोस्तों। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.